Hello student, हम बात करते हैं, Class 8 में, Neutralization And Neutralization कब होगा? जब Acid और Base दोना आपस में react करेंगे, तो भे क्या बनाएंगे? Salt और Water क्या बनाएंगे? Salt और Water उसे ही अभी करिया क्या बनाजाता है? Neutralization या उदासी नहीं करण अभी करिया ठीक? यहां देखिए It is the reaction between an acid and base Which result is formation of salt and water यानि कि, जब Acid और Base की अभी करिया आपस में जब कराई जाएगी तो भे क्या क्या बनाएंगे? Salt और Water इसी अभी करिया कागा जाएगा? Neutralization ठीक? Acid प्लस Base बरावट Salt प्लस Water Acid में HCl ले लीजिए क्योंकि हमें पता है Acid क्या होते हैं? जो H प्लस आयन देते हैं और Base क्या होते हैं? जो H माइनस आयन देते हैं NaOH ठीक? क्या बन जाएगा? H2O और NaCl NaCl ठीक? NaCl अब बात करते हैं Neutralization In Everyday Life यानि कि जो हमारे जीवन में जो उदाशनी करना डवी करिया होती है Everyday पिर जोने देखते हैं पहले Indyjection ठीक? Indyjection यानि कि खटी-खटी जब ड़कार आती हैं उन्हें बोलते हैं Indyjection ठीक? Indyjection को मतलब क्या होते हैं? खटी-खटी जब ड़कार आती हैं उन्हें बोला जाता Indyjection क्लिया? देख लिए जब टू मच एसिड इनिस्टो मच जब हमारे पेट में ज़्यादा इस्टो मच पहो जाता तो उसके करन क्या होता? Indyjection ठीक? Indyjection अभी क्लिया तो जब हम ज़्यादा एसिड पहुंच जाएगा तो हमें क्या आती है? डखा रहे आती है क्या आती है? डखा रहे उसी अभी क्लिया क्या बोल जाता? Indyjection नमबर दो पर आंट इस्टिंग क्या बोलते हैं? आंट इस्टिंग जब चिंटी काटती है जब हमें इस्टिंटी काटती है वाइदा रबिंग, मौश्र बेकिंग सोडा, यानि कि किसमे आ जाता है, बेकिंग सोडा में बदल जाता है, जब चियटी जो कारती है, तो हमारे क्या चला जाता है, हमारे इंजिक्ट हो जाता है, क्या फॉर्मिक एसिड, क्या होता है, फॉर्मिक एसिड, चियटी कार ने में Soil यानि टीमेंट Treatment यानि कि Soil यानि मिटी का Treatment ठीक When the soil is too Acid यानि कि Soil में क्या हो ज़्यादा Acid हो It is a neutralization By the Treating With Quclyin किसके द्वारा Quclyin के द्वारा हम किसके द्वारा क्या करते हो Quclyin के द्वारा करते है ठीक Acid में यानि एक soil में क्या होता, acid होता, ठीक, अब बात करते हैं, acid क्या होता, acid क्या करते हैं, acid turn कर देते हैं, blue litmus paper को red में, यानि कि जो acid होते हैं, blue litmus paper किसमें बदल देते हैं, red में, base, base, बैयनि बैस turn red litmus to blue, यह क्या कर देते हैं, base जो होते हैं, red litmus को, किसमें red litmus को, किसमें बदल इसमें बिलू में, किलियर यानि कि सब्टेंस, which are neither acid or nor base, are called neutral, क्या कहलाता है neutral जो पधार्थ, ना तो acid होगा ना base होगा, वे कह कहलाएगा, neutral एक्जामपल के लिए लेख सकते हैं, एक्जामपल में H2O, यानि कि जल, H2O यानि कि water, यानि कि जल, के लिए acid किया होगे, वे blue litmus को red में बदल देंगे और base किया होगे, red litmus को blue में, ठीक अर जो ना तो acid होग, ना base होग, वे क्या कहलाएगे, neutral क्या कहलाएगे, neutral, एक्जामपल के लिए H2O, क्या H2O, ठीक अब next point के बात करते हैं, solution of a substance, solution of a substance that so different color in acid, base and neutral solution, are called indicator, यानि कि indicator, जो color को की दुवारा, यानि कि जो अब बात करी, dad color की, जो acid और base के जो color को define करता है, यानि कि color के दुवारा define करता है, उसे क्या बोला जाता, indicator, यानि कि later on paper, यानि कि indicator है, सूच का सूच, ठीक last point है, an acid and base and acid are a base यानि कि neutralize each other यानि कि neutralize each other and form a salt a salt may be acid base or neutral in nature यानि कि ये क्या बनाते है जब acid और base आपस में क्लिया करते हैं, तो ये क्या बनाते है salt बनाते हैं, और water ये salt acid भी हो सकता है base भी हो सकता है, और neutral भी हो सकता है, प्राकरती में, किसमें? नीचर यानि प्राकरती में, क्लिया? हमना नीटराइजिशन की बात करी, उसके जो life daily में use हैं, उनके बारे हम बात करी, ठीक? और जो हमें इने color के दुबारे define करेगो, यानि कि indicator indicator के बारे हम बात करी, और जो salt बने होगो, जो acid और base के अभी के रिया करने, जो salt बने हो, वो क्या हो सकता है? acid भी हो सकता, base भी और neutral भी हो सकता, किस में? nature में, clear? यह बात सी जाएं, याज कि acid और base के बारे हम पढ़ाओ, जो red litmus को red, यानि blue to red और red to blue, यानि acid और base के बारे हम यहाँ पढ़ाओ, ठीक? clear? okay, thank you